नमस्कार, स्वागत है आपका chunav aaj tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले एक बार फिर से राजनीति के केंद्र में मध्य प्रदेश की जीवनदायिनी कहे जाने वाली नर्मदा नदी आ गई है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी जहां नर्मदा नदी में उत्खनन को लेकर के उसे एक जीवित इकाई घोषित करके या फिर नर्मदा नदी के आसपास शराब की दुकानों को बंद करके अब तक अपनी वोट यहां पर एक तरीके से बनाती आई है, तो दूसरी तरफ कांग्रेस ने भी अब अपनी राजनीति को कहीं ना कहीं हिंदुत्व के साथ साथ नर्मदा नदी के किनारे केंद्रित कर दिया है। कांग्रेस ने हाल ही में नर्मदा सेवा सेना का गठन किया है, जिसने काम करना शुरू कर दिया है। मध्य प्रदेश के करीब 16 जिलों से होकर के नर्मदा नदी गुजरती है और इसके आसपास की जो विधानसभा सीटें आती हैं, आपको बता दें कि वहां पे नर्मदा सिर्फ एक नदी नहीं बल्कि लोगों की आस्था के साथ, उनकी एक तरीके से उम्मीदों के साथ जुड़ी हुई नदी मानी जाती है। और इसीलिए कांग्रेस ने भी अब चुनाव से ठीक पहले ये एक कार्ड खेला है, जिसमें नर्मदा सेवा सेना जो बनाई गई है उसमें नर्मदा सेवा सेना नर्मदा नदी के आसपास के जो इलाके हैं वहां पे न केवल पौधारोपण करेगी बल्कि वहां पर जो अवैध उत्खनन नर्मदा नदी में होता है उसे भी रोकने की कोशिश करेगी। जो गंदगी नर्मदा नदी में मिलती है उसे रोकने के साथ साथ उसके साफ सफाई का जिम्मा भी ये नर्मदा सेवा सेना करेगी। नर्मदा सेवा सेना भोपाल में एक गठित कमेटी है, जिसके तहत जो अलग अलग ज़िले पड़ेंगे, अलग अलग विधानसभा सीटें पड़ेंगी नर्मदा नदी के साथ साथ, उनमें एक सब कमेटियां बनाई जाएंगी और ये कमेटियां ही सदस्यता अभियान के साथ कांग्रेस में लोगों को जोड़ेगी और इसका फायदा कांग्रेस को लग रहा है कि आगामी विधानसभा चुनाव में मिलेगा, इसलिए इस समिति का गठन भी किया गया है। लेकिन क्यों आखिरकार मध्य प्रदेश में चुनाव से ठीक पहले नर्मदा नदी के आसपास ही राजनीतिक दलों का ध्यान केंद्रित हो जाता है, उसके पीछे एक लंबी कहानी है। आपको बता दें कि साल 2018 विधानसभा चुनाव से ठीक पहले पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने भी नर्मदा परिक्रमा की थी और इसका फायदा यह हुआ था कि नर्मदा नदी के साथ लगने वाली करीब करीब 35 सीटों पर कांग्रेस को जबरदस्त फायदा हुआ था और इसीलिए माना जा रहा है कि कांग्रेस एक बार फिर से नर्मदा नदी के आसपास की तमाम विधानसभा सीटों में काम करके नर्मदा नदी के साथ जुड़ा हुआ जो विश्वास है, जो आस्था है, उसे अपने पाले में कर सके। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के 16 जिलों से होकर के गुजरती है और आपको बताएं कि इन जिलों में से ज़्यादातर ज़िले जो हैं वो यहाँ पर फिलहाल इस समय इन सीटों पर कांग्रेस का कब्जा है। एक तरफ आपको बता दें कि प्रियंका गांधी हो, राहुल गांधी हो, जब भी वो मध्य प्रदेश आते हैं, अगर भारत जोड़ो यात्रा मध्य प्रदेश से होकर के गुजरी है तो राहुल गांधी ने नर्मदा की आरती की थी। प्रियंका गांधी ने जबलपुर में हाल ही में जब चुनावी अभियान का शुरुआत की थी तो उन्होंने भी नर्मदा आरती की थी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हाल ही में बड़वानी गए थे, उन्होंने नर्मदा आरती की थी। शिवराज सिंह चौहान बाकायदा नर्मदा परिक्रमा भी कर चुके हैं और जब इसका समापन हुआ था तो अमरकंटक में जहां पे नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है वहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पहुंचे थे। दिग्विजय सिंह ने भी नर्मदा परिक्रमा की थी चुनाव से ठीक पहले 2018 में और उसके बाद जब उसका समापन हुआ था तो उसमें कई बड़े चेहरे शामिल हुए थे। अब आपको बता दें कि आखिरकार नर्मदा नदी का इतना महत्व मध्य प्रदेश में क्यों हो जाता है। नर्मदा नदी को एक तरफ तो मध्य प्रदेश में जीवनदायिनी का दर्जा मिला हुआ है, मध्य प्रदेश की लाइफलाइन नर्मदा नदी को कहा जाता है और पूर्व से होकर के पश्चिम की ओर बहने वाली ये नदी है जो गुजरात में खंभात की खाड़ी में जाकर गिरती है। लेकिन नर्मदा अपना ज़्यादातर सफ़र जो है वो मध्य प्रदेश में, क्योंकि उद्गम होता है वहाँ से लेकर के सफ़र तय करती है करीब एक हज़ार सतहत्तर किलोमीटर का। सोलह जिलों से होता हुआ ये जो कारवां है नर्मदा नदी का वो गुजरात में प्रवेश करता है। कुल मिलाकर के अनूपपुर से ये सफ़र शुरू होता है और डिंडोरी, मंडला, सिवनी, जबलपुर, नरसिंहपुर, हरदा, नर्मदापुरम, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, धार, देवास, सीहोर, रायसेन और अलीराजपुर होता हुआ ये नर्मदा नदी का सफ़र जो है ये गुजरात में प्रवेश कर जाता है। नर्मदा नदी के साथ साथ अगर देखा जाए तो वैसे तो ये बारहमासी एक नदी है जिसमें साल भर पानी रहता है और इसीलिए इस नदी के आसपास का जो इलाका है वो बेहद ज़्यादा उपजाऊ माना जाता है। खासतौर से चावल और दाल की खेती के लिए नरसिंहपुर और गन्ने की फसल के लिए नरसिंहपुर जिला जो है वो बहुत ज़्यादा मशहूर है। ये भी नर्मदा किनारे आता है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो नर्मदा नदी का राजनीतिक महत्व भी है। आमतौर पर जो प्रमुख विपक्षी दल होते हैं वो सत्तारूढ़ दल पर नर्मदा नदी में लगातार अवैध उत्खनन को लेकर के घेरते रहते हैं सत्तारूढ़ दल को, और एक बार फिर से नर्मदा नदी में अवैध उत्खनन को लेकर के जो राजनीतिक दल है, प्रमुख विपक्षी दल है कांग्रेस, वो सत्तारूढ़ भाजपा पर हमलावर है और वो नर्मदा सेवा सेना के जरिए इसे भी लगातार सामने रख रहा है। दूसरी तरफ आपको बता दें कि नर्मदा नदी में अगर देखा जाए तो नमामि देवी नर्मदे यात्रा का संचालन उस समय शिवराज सिंह चौहान ने किया था, जिसमें 148 दिनों तक उन्होंने इसकी परिक्रमा की थी और इसके उद्गम स्थल पर आखिरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे थे जब इसका समापन हुआ था। दिग्विजय सिंह ने भी मध्य प्रदेश में जब कांग्रेस का 15 सालों का सूखा था तो उसे खत्म करने के लिए नर्मदा परिक्रमा की थी, जिसका समापन जब उन्होंने किया था तो उसके बाद 2018 के विधानसभा चुनाव में इसका फायदा कांग्रेस को हुआ था, जब नर्मदा नदी से लगी हुई ज्यादातर सीटों पर कांग्रेस ने कब्जा किया था। अभी अगर देखा जाए तो कुल मिलाकर के मध्य प्रदेश के कई ऐसे जिले हैं, इनमें से अगर सीटों के हिसाब से देखें तो करीब 100 ऐसी विधानसभा सीटें हैं जिसपे सीधे सीधे नर्मदा नदी के साथ जुड़ी हुई आस्था अपना असर डालती हैं। इसमें एक बड़ा हिस्सा जो है वो मध्य प्रदेश के मालवा निमाड़ में भी आता है, लेकिन मध्य प्रदेश में अमरकंटक से लेकर के बड़वानी, अलीराजपुर तक जहां तक ये नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में है, वहां इन तमाम सीटों पर कहीं ना कहीं नर्मदा नदी के साथ जुड़ी हुई आस्था चुनाव में भी अपना असर दिखाती है। और यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी हो या फिर कांग्रेस हो, दोनों ही राजनीतिक दल नर्मदा सेवा सेना के जरिए फिलहाल या फिर नर्मदा के किनारों पर योजनाएं ला करके नर्मदा की पूजा आरती करके खुद को सबसे बड़ा नर्मदा भक्त दिखाने में लगे हुए हैं, ताकि चुनाव आते ही इसका कम से कम एक चुनावी फायदा उठाया जा सके। हालांकि वो बात अलग है कि राजनीतिक दल इसे अपने नज़रिए से देखते हैं। कांग्रेस ये दावा करती है कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो धर्म की बात जरूर करती है लेकिन वो धार्मिक नहीं है। वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस पे हर बार की तरह चुनाव के समय ही धर्म का चोला ओढ़ने का आरोप लगाती आई है। लेकिन इन सब के बीच ये नहीं भूलना चाहिए कि मध्य प्रदेश की जीवनदायिनी कही जाने वाली नर्मदा नदी चुनाव आने पर चुनाव के लिहाज से भी नेताओं के लिए बड़ी जीवनदायिनी साबित होती है।